दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में, अभी की बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा सातवें चरण के मतदान को लेकर। आपको मालूम होगा छः चरण समाप्त हो चुका है। सातवें चरण का मतदान सात मार्च 2022 को होगा। किस मुद्दे पर मतदान होगा, कौन सा मुद्दा हावी रहेगा, इस विषय में पूरी जानकारी आपको मिलेगी। आर ओ ए आर ओ भर्ती परीक्षा में जमकर धांधली हुई है। कई साक्ष्य प्रतियोगी छात्रों के द्वारा लगाए जा रहे हैं। क्या परीक्षा रद्द होगी, इस पर भी आपको पूरी अपडेट मिलने वाली है। वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती का मुद्दा केवल समाजवादी पार्टी के माध्यम से उठाया जा रहा है। आश्वासन दिया गया है भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। कोई ऐसी रैली नहीं होगी जहां पर सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती की मांग ना की जा रही हो। आपके जहन में एक सवाल होगा कि अखिलेश यादव की रैली में ही केवल सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती की मांग की जा रही है, बाबा जी के रैली में सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती की मांग क्यों नहीं की जा रही है? तो इस विषय में भी आपको जानकारी मिलने वाली है। खाद्य पदार्थों के दाम बढ़ने वाले हैं। जैसा कि आपको मालूम होगा कि गैस के दाम बढ़ने वाले हैं। आपको यह भी मालूम होगा कि 20 से 25 रुपये पेट्रोल के दाम बढ़ने वाले हैं, डीजल के दाम बढ़ने वाले हैं। उसी प्रकार से खाने पीने के सामान भी आपको आसमान पर नजर आएंगे। महंगाई बढ़ने वाली है। क्या क्या बढ़ेगा, किस किस के दाम बढ़ेंगे, इस विषय में पूरी जानकारी मिलेगी। CTET परीक्षा परिणाम तैयार है या नहीं, परीक्षा परिणाम कब तक आएगा, क्या उम्मीद लगाई जा सकती है, क्या चर्चाएं चल रही हैं, इस विषय में आपको जानकारी मिलेगी। बिहार में एक और भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, उस विषय में आपको जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें इसी प्रकार के ऑथेंटिक जानकारी के लिए, जिससे आपको समय समय पर सही सटीक जानकारी मिल सके। जब भी आपको वीडियो देखना हो तो यूट्यूब पर सर्च करिए Rcn News Today, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन दबा देंगे, ऑल पर सेट कर देंगे तो नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच जाएगा। नहीं पहुंचता तो सर्च किया करिएगा। दिन भर में कम से कम तीन से लेकर सात आठ वीडियो अपलोड होता रहता है। जो जानकारी मिलती है मैं आप तो आप तक अपडेट करता रहूँगा। इसलिए Rcn News Today करके जो है आप यूट्यूब पर सर्च करिए, उसके बाद आपको पूरी जानकारी मिलेगी, लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलेगा। सातवें चरण के मतदान में मुद्दा क्या रहेगा, देखिए अब इधर जो मतदान होना है, बेरोजगारी, महंगाई, साथ साथ जातिगत समीकरण के आधार पर मतदान होगा। वाराणसी क्षेत्र है और आपको मालूम होगा कि वाराणसी में मोदी जी का रोड शो भी चल रहा है। इधर अखिलेश यादव का भी रोड शो होने वाला है और अखिलेश यादव की रैलियों में जमकर भीड़ हो रही है।
इतनी भीड़ हो रही है, आप लोग टीवी में देख रहे होंगे। तो फिलहाल किसकी सरकार बनेगी इस मुद्दे पर बात अभी नहीं कर सकते हैं, 10 मार्च को नतीजा आएगा। लेकिन बेरोजगारी, महंगाई, साथ साथ किसान और जातिगत समीकरण के आधार पर चुनाव होने वाला है। और कुछ ऐसे लोग भी आपको मिल सकते हैं जो देश हित, राष्ट्र हित की बात करेंगे, लॉ एंड ऑर्डर की बात करेंगे। तो आप सोच सकते हैं किस तरफ चुनाव जा रहा है, क्या आंकड़े निकल कर आएंगे, आपको 7 तारीख को जानकारी मिल जाएगी। तो मुद्दे जो हैं हमने आपको बता दिया है। अब रुख क्या है आपको पता चल रहा है, आपका रुख क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगली अपडेट है आर ओ आर ओ भर्ती परीक्षा को लेकर। आर ओ आर ओ भर्ती परीक्षा निरस्त होगी क्या? सभी के जहन में एक सवाल है और इस सवाल का जवाब आपको मिलना चाहिए। मैं आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं, चाहे हाई कोर्ट की परीक्षा हो, कोई भी उत्तर प्रदेश की परीक्षा हो, वर्तमान सरकार के शासनकाल में परीक्षाएं रद्द कम होती हैं जब तक कोई बड़ा ऑब्जेक्शन ना हो। जैसे बीडीओ भर्ती 2018 में बड़ा ऑब्जेक्शन हुआ तो मंत्री जी ने सवाल खड़े कर दिए थे, रूल नंबर दे दिए थे, तो अलग मसला है। लेकिन जूनियर शिक्षक भर्ती में आरोप लगे, किस तरह से नंबर बांटे गए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरोप लगे, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में आरोप लगे, क्या उसकी जांच हुई? यूपीएसआई परीक्षा में भी धांधली के आरोप लगे, क्या उसकी जांच हुई? परीक्षा रद्द हुई नहीं हुई। उसी प्रकार से आर ओ आर ओ की परीक्षा भी रद्द नहीं होगी जब तक मुद्दा हाईलाइट नहीं होगा और जांच नहीं होगी। तो अभी यह कह पाना मुश्किल है कि परीक्षा रद्द होगी, स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं। तो किसी काम को प्रगति पर लाने के लिए, समस्या का हल करवाने के लिए प्रतियोगी छात्रों को संघर्ष करना पड़ता है और जब तक संघर्ष नहीं करेंगे इस समस्या का समाधान नहीं हो सकता और परीक्षा रद्द नहीं हो सकती। अगली अपडेट है सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। मऊ की खबर है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको प्रतियोगी छात्र नजर आ रहे हैं और यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती, बाईस में बाईस के सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती। आपके जहन में एक सवाल होगा, अखिलेश यादव की रैली में ही केवल सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग क्यों की जा रही है? क्योंकि अखिलेश यादव लगातार मुद्दे पर बात करें, बेरोजगारी पर बात करें, महंगाई पर बात करें, इत्यादि मुद्दों पर बात कर रहे हैं। अन्य किसी पार्टी के द्वारा मुद्दों पर बात नहीं किया जा रहा है, केवल घोषणा पत्र में जिक्र किया गया है। और वर्तमान सरकार तो मुद्दों से भटक गई है। एक भी प्रतिशत बेरोजगारी का जिक्र नहीं है, एक भी प्रतिशत सरकारी नौकरी का जिक्र नहीं है, एक भी प्रतिशत महंगाई का जिक्र नहीं है। केवल यूक्रेन, रूस, हिंदू, मुस्लिम, अस्सी, बीस, गुंडागर्दी, जिन्ना, चौबीस घंटे बिजली, आ जाएंगे तो गुंडा हो जाएंगे, आ जाएंगे, मतलब जो भी आ रहा है सो कह रहे हैं।
इस तरह के मुद्दों पर। लेकिन आप एक वीडियो क्लिप मेरे पास भेजिए जिसमें कहे हों कि हमारी सरकार बनेगी तो बेरोजगारी दूर की जाएगी, रोजगार दिया जाएगा, सरकारी नौकरी दी जाएगी, इतने पद रिक्त हैं, इतने पदों को भरा जाएगा, सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती आएगी। अगर इन सब मुद्दों पर बात की गई हो पूरे चुनाव प्रचार के दौरान तो एक वीडियो क्लिप मेरे पास भेज दीजिए, मैं इस चैनल के माध्यम से दिखाना चाहता हूँ। मुझे तो नहीं मिला, हो सकता है आप कहीं स्पेशल रखे हों। तो मुद्दों पर बात नहीं की जा रही वर्तमान सरकार के द्वारा। और अखिलेश यादव लगातार नई शिक्षक भर्ती की बात कर रहे हैं, ग्यारह लाख रिक्त पदों की बात कर रहे हैं, संविदा कर्मियों की बात कर रहे हैं, पुरानी पेंशन की बात कर रहे हैं, आयु सीमा में छूट की बात कर रहे हैं। तो युवा किसके साथ जाएगा, युवा किसका समर्थन करेगा? आप ही सोच सकते हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। जहां जिसको लाभ मिलता है उसी की तरफ आकर्षित होता है। यहाँ पर जातवाद का कोई खेल नहीं है, युवाओं के साथ जातवाद का खेल नहीं है। लेकिन अन्य जो है, जो चालीस साल से ऊपर के हैं या जो साठ साल से ऊपर के हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो जातिगत राजनीति करते हैं, जातिगत आधार पर वोट देते हैं और हर जगह का यही सिस्टम है। तो आप समझ सकते हैं किस आधार पर चुनाव हो रहा है। बहुत तगड़ा चुनाव है, बहुत कांटे का चुनाव है। तो सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, मैं कह रहा हूँ, लेकिन इतना भी आपको स्पष्ट बता देना चाहता हूँ, पहला चरण का विज्ञापन लगभग साठ हज़ार पदों पर आएगा, उसके बाद एक और विज्ञापन आएगा, उसके बाद एक और विज्ञापन आएगा। आपको पाँच साल के कार्यकाल में तीन बड़ी भर्तियां देखने को मिलेंगी, जहां तक मुझे जानकारी है। अगली अपडेट है बहुत ही महत्वपूर्ण, जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है, CTET परीक्षा परिणाम को लेकर। CTET परीक्षा परिणाम कब तक आएगा? देखिए, CTET का परिणाम जारी हो गया है, CTET का परिणाम तैयार है, जारी नहीं हुआ, तैयार है। कब तक आएगा आपके जहन में सवाल है। देखिए, तैयार है, कुछ विसंगतियां होती, कुछ कारण होती, इसी कारण परिणाम जारी नहीं हो रहा है। दस मार्च वेट करिए, जैसे सातवें चरण का चुनाव समाप्त होगा वैसे आपका परिणाम आपको देखने को मिलेगा। बस वही चुनाव का थोड़ा झंझट खत्म किया जा रहा है, तो वेट करिए थोड़ा, आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। सच्चाई यही है। और पूरा मसला चुनाव पर है और सब कुछ तैयार है, परिणाम क्यों नहीं जारी हो रहा? तो सब लोग बिजी हैं भी और अभी आदेश नहीं मिल पाया है। और कोई परिणाम जारी करने के आदेश लेना ज़रूरी होता है, चाहे जो हो। तो अभी आपको थोड़ा वेट करना है, उसके बाद आपको परिणाम देखने को मिलेगा। वैसे ज़्यादा वेट आपको नहीं करना पड़ेगा। अगली अपडेट है खाद्य पदार्थों के दाम को लेकर। आपके जहन में सवाल होगा कौन कौन से प्रोडक्ट के दाम बढ़ने वाले हैं, तो तेल के दाम बढ़ने वाले हैं, सरसों का तेल हुआ, रिफाइंड तेल हुआ इत्यादि। दाल के दाम बढ़ने वाले हैं, खाने पीने के सामान के दाम बढ़ने वाले, रेस्टोरेंट के दाम बढ़ने वाले थे, यानी कि रेस्टोरेंट में जो भोजन आप सौ रुपये में करते थे उसके दाम एक सौ बीस, एक सौ तीस हो सकते हैं। तेल के दाम बढ़ने वाले हैं, गैस के दाम बढ़ने वाले हैं, डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ने वाले हैं, दवाइयों के दाम बढ़ने वाले हैं, सभी के दाम बढ़ने के संकेत मिल चुके हैं। बस चुनाव जैसे ही समाप्त होगा दस मार्च, वैसे आपको दाम बढ़ते हुए नजर आएंगे। बिहार में नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। नोटिस मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इस नोटिफिकेशन को आप बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। प्रधानाध्यापक की भर्ती आई है। आपको बता दें, शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के कुल आठ हज़ार आठ हज़ार है कि पाँच हज़ार है, स्पष्ट दिखाई नहीं दे रहा है, जो भी हो छः हज़ार चार सौ इक्कीस पद हैं, सॉरी छः हज़ार चार सौ इक्कीस पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक तथा निवासी उम्मीदवार से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने का निर्देश बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दिया। वेबसाइट क्या है? W W dot B P S C dot B I B dot N I C dot in. आप इस पर जाइए, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिए, पढ़िए बाकायदा, उसके बाद फॉर्म अप्लाई करिए अगर आपके पास योग्यता है तो। मैं आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी समय समय पर देता रहता हूँ। इसी प्रकार की सही सटीक जानकारी के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।